अभी हम जिस चुनौती का सामना कर रहे हैं वो है मिट्टी का विनाश ज्यादा तर देशों में 50 प्रतिशत से ज्यादा उपरी मिट्टी नश्ट हो चुकी है दुनिया का हर जिम्मेदार वैग्यानिक साफ साफ कह रहा है कि सन 2045 तक हम 40 प्रतिशत कम भोजन पैदा कर रहे होंगे और हमारी आबादी होगी 9.2 अरब ये सोचना मूर्खता होगी कि सिर्फ दुनिया के गरीब लोगों पर इसका असर होगा नहीं इसका असर दुनिया के हर इंसान पर होगा क्योंकि सब भिताएं ढह जाएंगी जब भोजन की कमी होगी तब ग्रेह युद्ध छिड़ जाएंगे बात सिर्फ हमारी नहीं है हम उस बच्चे की मिट्टी इस्तिमाल कर रहे हैं जो अभी पैदा भी नहीं हुआ है हम खुद के लिए एक ऐसी दुनिया बना रहे हैं जो बहुत ही भायानक होगी लेकिन इसे पल्टा जा सकता है मिट्टी बचाओ अभियान का यही उद्धेश है ताकि मिट्टी को पुनर जीवित करने के लिए 192 लोक तांत्रिक देशों की नीतियों में बदलाव लाया जा सके इसके एक हिस्से के रूप में मैं 65 साल का हूँ और मैं 30,000 किलोमीटर की यात्रा कर रहा हूँ ताकि मिट्टी को पुनर जीवित करने के लिए समर्थन जुटाया जा सके 21 मार्ट से लेकर 100 दिनों तक पूरी दुनिया को मिट्टी की बात करनी चाहिए इसका एक हिस्सा बने और आईए इसे संभव बनाएं